तीस ध्यान रखने योग्य जरूरी बातें। समय निकाल के जरूर सुने। नंबर एक, जो औरतें प्रेगनेंसी में गैस या कब्ज की समस्या से परेशान रहती हैं तो मेथी के दाने को रात भर पानी में भिगो कर रख दे और सुबह उठने के बाद सबसे पहले इसका पानी पिए। इससे बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। नंबर दो, अगर आप बीमारियों से बचना चाहते हैं और हमेशा स्वस्थ रहना चाहते हैं तो गेहूं के साथ चना, ज्वार, जौ, सोयाबीन, अलसी के मिक्स आटे की रोटी खाएं। यह मिक्स आटा स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। नंबर तीन, सब्जियों को कभी भी खाना बनाने के बहुत समय पहले ना काटें। यदि आप खाना बनाने से बहुत पहले सब्जियों को काटते हैं तो इससे उनकी पौष्टिकता खत्म हो जाती है। नंबर चार, यदि आपको सर्दी में बहुत ज़्यादा छींक आती है तो इसके लिए खसखस को पानी में उबालकर भाप ले, इससे छींक आना बंद हो जाती है। नंबर पाँच, यदि आपको ब्लड प्रेशर बढ़ने की समस्या है तो रोज़ाना दो अंजीर खाया करें, इससे ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ता। नंबर छः, यदि आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं तो आप छाछ में मुल्तानी मिट्टी भिगोकर एक पैक तैयार करें और इसे सिर धोने से एक घंटा पहले बालों में लगाएं और सूखने दें। उसके बाद सिर धो ले। ऐसा करने से बहुत ही जल्द बाल गिरने की समस्या खत्म हो जाएगी। नंबर सात, जिन औरतों के चेहरे पे छोटे-छोटे तिल की समस्या है तो इसके लिए फूलगोभी का रस निकालकर तिल वाली जगह पे हल्के हाथों से मसाज करके लगाए, इससे धीरे-धीरे तिल खत्म हो जाएगी। नंबर आठ, सेब खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए, ऐसा करने से गले के कैंसर हो सकता है। नंबर नौ, यदि आपके पूरे शरीर में दर्द या थकान है तो इसके लिए सरसों के तेल या नारियल के तेल से शरीर की मसाज करें। मसाज करने के बाद मांसपेशियों को बहुत आराम मिलता है। नंबर दस, खाना बनाने के बाद खाली चूल्हे पे तवा न रखें। गैस बंद करने के बाद तवा कभी भी उसके ऊपर ना छोड़ें। नंबर ग्यारह, कई औरतों की आदत होती है कि शाम का खाना बनाने के बाद वो तवे को धोती नहीं है। आपका ऐसा करना अन्न को अपमानित करने के समान माना जाता है। शाम का खाना बनाने के बाद तवे को हमेशा धोकर और सुखा के ही रखना चाहिए। नंबर बारह, यदि आप छोटे बच्चों को रोजाना एक केला खिलाते हैं तो इससे बच्चों की हड्डियां मजबूत रहेगी और फ्यूचर में बच्चों को हड्डियों संबंधित बीमारी नहीं होगी। जो औरतें रात को सोने से पहले पाँच मिनट तक अपने पैरों के तलवे पे सरसों के तेल से मालिश करती हैं तो इससे उनको कोई बड़ी बीमारी नहीं होगी। साथ ही आंखों की रोशनी तेज होती है और दिमाग को ताकत मिलती है और रात को मालिश करने से नींद भी अच्छी आती है। नंबर चौदह, जो लोग सोने से पहले मुंह नहीं धोते वो बहुत ही जल्दी बूढ़े हो जाते हैं, क्योंकि रात को सोते वक्त हमारा चेहरा साफ न होने के कारण झुर्रियां जल्दी पड़ने लगती है, जिसकी वजह से चेहरा खराब होने लगता है। इसलिए रात को अपना चेहरा गुनगुने पानी या कच्चे दूध से साफ करके जरूर सोया करें। नंबर पंद्रह, कभी भी उल्टा मुंह करके ना सोए, क्योंकि उल्टा सोने से सीधा दिल को नुकसान पहुंचता है और इसे खाना भी अच्छे से नहीं पच पाता है। नंबर सोलह, जो औरतें नहाने के पानी में नींबू का रस और नमक मिला के नहाती है, उनकी सुंदरता बढ़ने लगती है और त्वचा मुलायम और चमकदार हो जाती है। नंबर सत्रह, जो लोग ज़्यादा चीनी वाले चाय पीते हैं, उन्हें जल्दी ही मोटापा जैसी समस्या होने लगती है, इसलिए हमेशा कम मीठी और कम से कम चाय का सेवन करें। नंबर अठारह, अगर खाना खाने के बाद गैस की समस्या होती है तो नींबू के अचार का एक टुकड़ा ज़रूर खाएँ, इससे पेट में गैस नहीं बनती और खाना भी जल्दी हजम हो जाता है। नंबर उन्नीस, अगर जीवन में सफलता पाना चाहते हैं तो हमेशा कोशिश करें कि सूर्य उदय से पहले बिस्तर छोड़ दे। ऐसा करने से आपके अंदर नकारात्मक ऊर्जा कम होगी और आपके शरीर में पूरी दिन फुर्ती बनी रहेगी। नंबर बीस, जो इंसान खड़े होकर पेशाब करते हैं उसका सीधा असर उनके दिमाग पे पड़ता है, जिससे दिमाग धीरे धीरे कमज़ोर होने लगता है। नंबर इक्कीस, जो औरतें नहाने से पहले अपने बालों में दही से मसाज करती हैं उनके बाल सुंदर और चमकदार होते हैं। नंबर बाईस, चेहरा धोने के लिए दिन में एक बार सादा पानी की जगह चावल का पानी इस्तेमाल करें, इससे रंग तेजी से गोरा होता है। नंबर तेईस, जिन औरतों के प्रेगनेंसी के बाद पेट पर दाग पड़ जाते हैं वो पालक का रस निकालकर दाग पे लगाए, इससे दाग धीरे धीरे चले जाते हैं। नंबर चौबीस, यदि आप आलू का उबला हुआ पानी बालों में लगाते हैं तो इससे बाल सफ़ेद नहीं होंगे। नंबर पच्चीस, यदि आपको खाना खाने के बाद खट्टी डकारें आने की समस्या है तो प्याज पर काला नमक और नींबू लगाकर खाएं, इससे बदहजमी नहीं होगी। नंबर छब्बीस, हमेशा खाना खाने के बाद सौंफ या गुड़ का सेवन जरूर करना चाहिए, क्योंकि इससे पाचन क्रिया अच्छी होती है और हमारा खाना जल्दी हजम भी हो जाता है। नंबर सत्ताईस, रोजाना रात को सोते समय नाभि में बादाम का तेल लगाने से दिमाग तेज होता है और चेहरे पे चमक आती है। नंबर अट्ठाईस, काली मिर्च पानी के साथ खाने से इंसान हमेशा जवान रहता है। नंबर उनतीस, जो इंसान सुबह का नाश्ता नहीं करते उन्हें स्वास्थ्य पर सबसे ज़्यादा फर्क पड़ता है और धीरे धीरे उनके अंदर कई बीमारियां पनपने लगती है, इसलिए हमेशा नाश्ता हेल्दी और हैवी करना चाहिए, आपको जल्दी भूख ना लगे। नंबर तीस, काले हाथ पैरों पे नींबू का रस मलाई में मिलाकर रोजाना लगाने से सांवली त्वचा भी धीरे धीरे गोरी होने लगती है। नंबर इकतीस, अगर आपकी अच्छी नींद लेने के बाद भी शरीर थका हुआ महसूस होता है तो आपके शरीर के अंदर पानी की कमी है, इसलिए जब भी सोकर उठे तो एक से दो गिलास गुनगुना पानी जरूर पिएं। नंबर बत्तीस, ठंड के मौसम में मूंगफली का नियमित सेवन खांसी से राहत दिलाता है। मूंगफली शरीर में गर्माहट लाती है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होता है और इसे दिल स्वस्थ बना रहता है। नंबर तैंतीस, शरीर की ताकत बढ़ाने के लिए अंकुरित चने से नींबू, अदरक के टुकड़े, प्याज, खीरा हल्का नमक और काली मिर्च डालकर सुबह नाश्ते में खाएं, इससे आपके शरीर की एनर्जी बनी रहेगी। नंबर चौंतीस, रोज़ाना एक रसगुल्ला का छेना खाने से आंखों में होने वाली जलन और पीलापन जैसी समस्या हमेशा के लिए दूर हो जाती है और आंखें भी स्वस्थ रहती हैं। नंबर पैंतीस, तीन सफ़ेद चीज़ मैदा, चीनी और सफ़ेद नमक, इन तीनों चीज़ों को अपने डाइट में कम से कम सेवन करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें फ्रेंड, जो कि पूरी तरह से फ्री है। Thanks for watching.